All right, good evening, good evening, good evening, good evening all of you. कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, व्यस्त होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई में मस्त होंगे। तो आज हमारा Reasoning Booster Series की क्लास नंबर 86 है। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि बूस्टर सीरीज ये बंद नहीं होगी, हर हालत में आपको क्लास डेली मिलेगी, ठीक है। टाइम भले ऊपर नीचे हो जाए लेकिन क्लास डेली मिलने वाली है। बारिश, आंधी, तूफान, जलजला कुछ भी आए, ये बूस्टर सीरीज चलती ही रहेगी, ठीक है। कल हम लोगों ने Calendar पढ़ा था और Calendar में हम लोगों ने डे फाइंड करना सीख लिया था। क्या सीख लिया था? डे फाइंड करना हमने सीख लिया था, ठीक है। तो उसका मैंने फार्मूला आपको बताया था। डे फाइंड करने का फार्मूला मैंने क्या बताया था? Date plus month plus year plus leap year plus century upon seven, ठीक है। सात से भाग दे दो, आंसर आ जाता है। कुछ कोड थे, कोड भी हमने याद करे थे। मंथ के कोड क्या थे? 144, 025, 036, 146, ये मंथ के कोड थे। लीप ईयर हम कैसे फाइंड करते हैं? फोर से डिवाइड करते हैं ईयर को, जो क्वोशेंट आता है वही हमारा लीप ईयर होता है। सेंचुरी के केस में 400 से डिवाइड करते हैं और रिमाइंडर के हिसाब से हम कोड लिखते हैं। जीरो अगर रिमाइंडर होगा तो सिक्स, हंड्रेड रिमाइंडर होगा तो फोर, टू हंड्रेड रिमाइंडर होगा टू और जीरो रिमाइंडर होगा तो sorry three remainder, three hundred remainder होगा तो जीरो। अब मान लीजिए एक कोई डेट दी है फिफ्टींथ अप्रैल 1945, 1945 की डेट दी गई है। पंद्रह अगस्त उन्नीस सॉरी फिफ्टींथ अप्रैल 1945 को कौन सा दिन होगा? चलो देखो, सबसे पहले डेट क्या है? फिफ्टीन अप्रैल का कोड 144, 025 होता है ना, तो जीरो, फोर्टी फाइव ईयर है, leap year 11, century code 0, 7 से डिवाइड कर दो, 42 आता है 7 में, 3 बचा, 11 और 3 14 ये भी चला गया, 15 ये गया, 1 बचा। 1 का मतलब संडे, मंडे मत रखिएगा क्योंकि डे फर्स्ट हमने जो कोड याद किए हैं उसके हिसाब से हमारा दिन कौन सा है पहला, संडे। बाकी किताबों में आप लोग पढ़ते होगे तो मंडे मंडे होगा, ठीक है। तो इतना हम लोगों ने पढ़ लिया था। अब इसके बाद देखेंगे हम फेक Calendar. क्या देखेंगे? Fake calendar. अच्छा, एक चीज और सिखाना चाहता हूं मैं आपको। एक चीज क्या सिखाना चाहता हूं, देखिए जरा ध्यान से। जैसे अभी मान लीजिए मैंने आपको डेट दी थी फिफ्टींथ अप्रैल 1945, ठीक है। हमें पता है कि हमें सेवन से डिवाइड करना है लास्ट में, सभी नंबर्स को किससे डिवाइड करना है, सेवन से डिवाइड करना है। तो हम क्या करें, पहले ही सेवन से डिवाइड करते हुए अगर चलें, फोर्टीन हटा दिया, सेवन के टेबल में आता है वन लिख लिया हमने, थ्री लिखा। फोर्टी फाइव में से फोर्टी टू हटा दें, सॉरी अप्रैल का कोड जीरो होता है, फोर्टी टू हटा दें तो थ्री बचेगा, सेवन से डिवाइड करेंगे फोर्टी टू डिवाइड हो जाएगा, थ्री बचेगा। इलेवन लीप ईयर होते हैं, इसका भी कोई मतलब नहीं है, नहीं लिखना है। सेंचुरी कोड जीरो, तो वन का मतलब क्या हो गया, डायरेक्ट संडे। इस तरीके से अगर आप लगाएंगे तो विद इन सेकेंड्स आंसर आ सकते हैं, ठीक है। अप्रोच हमारी अच्छी होनी चाहिए बस। Are you getting my point और नॉट? चलिए अब इसके बाद हम लोग देखते हैं fake calendar. Fake calendar, fake calendar में कैसे क्वेश्चन आएंगे? जैसे मान लीजिए क्वेश्चन दिया, if it was Sunday on fifteenth August 1947, then which day of the week will be on 26 November 2025। ये आपका एक तरीके से कैसा है क्वेश्चन, फेक calendar का क्वेश्चन है। अब इसको हम कैसे फाइंड करेंगे, थोड़ा ध्यान से देखिए। इसमें हमें याद रखिएगा, नोट, रियल डे से फेक डे की तरफ जाना होता है। जो हमने फार्मूला याद किया है उस फार्मूले से हमारा रियल डे निकलता है, तो रियल डे से फेक डे की तरफ जाना है, बस इतना याद रखना है आपको, ठीक है। याद रहेगा, रियल डे से हमें फेक डे की तरफ जाना है। तो अब पहले तो हमें ये देखना है बेटा कि ये जो संडे दिया हुआ है, क्या रियल में ये संडे है कि नहीं। और मैंने ये क्वेश्चन जानबूझ कर दिया है ताकि आप कनेक्ट कर सकें आसानी से, क्योंकि फिफ्टींथ अगस्त 1947 का डे आपको पता है फ्राइडे होता है। कौन सा होता है? फ्राइडे। चलिए देखिए, सबसे पहले हम चेक कर लें कि फिफ्टींथ अगस्त 1947 को कौन सा दिन था। तो डेट है फिफ्टीन अगस्त का कोड होता है थ्री बेटा, ईयर होते हैं फोर्टी सेवन, लीप ईयर है इलेवन और सेंचुरी कोड है ज़ीरो। सेवन से डिवाइड कर दो। वैसे आप कोशिश ये करिए कि जो तरीका मैंने सिखाया है, फिफ्टीन की जगह वन लिखना है हमें, फोर्टी सेवन की जगह क्या लिखना है, फाइव लिखना है। ठीक है, समझ में आ रहा है? चलो वन बचा यहाँ, फोर्टी सेवन गया, फाइव बचा यहाँ, इलेवन थ्री चला गया, सिक्स। सिक्स का मतलब क्या होता है बेटा? फ्राइडे। तो यहाँ कौन सा दिन है? फ्राइडे। तो अब रियल डे हमारा क्या निकल कर आया? फ्राइडे। और फेक डे क्या होगा? तो फेक डे हमारा क्या दिया है? संडे। फ्राइडे में हम क्या कर दें कि संडे आ जाए? फ्राइडे में हम क्या कर दें कि संडे आ जाए? तो हमें फ्राइडे से संडे की तरफ जाना है, ध्यान रखना। रियल डे से फेक डे की तरफ जाना है हमें। रियल डे निकल कर आया फ्राइडे हमारा, और फेक डे क्या है? संडे। तो फ्राइडे में अगर हम भाई साहब तीन जोड़ दें, सॉरी दो जोड़ दें तो संडे आ जाएगा। ठीक है, फ्राइडे के बाद सैटरडे संडे, दो हमने ऐड कर दिया, संडे आ गया। अब यहाँ 26 नवंबर को जो दिन निकालेंगे उसमें भी हमें टू ऐड कर देना है बस। चलो निकाल लो 26 नवंबर को। 26 नवंबर 2025, तो डेट कितनी है? 26 नवंबर का कोड क्या होता है? लास्ट में 146 याद कराया था, तो नवंबर का कोड 4। ईयर कितने हैं? 25। लीप ईयर कितने होंगे? 6। सेंचुरी कोड 6 7। अच्छा 2 हमें प्लस करना है तो 2 लिख लो, हो सकता है कैलकुलेशन हमारी आसान हो जाए। तो 2 जो लास्ट में प्लस करेंगे वो हम यहीं लिख लेते हैं अभी। तो अब देखो ये 6, ये 6 और यहाँ 2 है, ये पूरा चला गया 7 से। 2 इसको दे दो, 28 चला गया, 2 बचा, 21 कितना बचा? 4, 4 बचा। तो 4 प्लस 2 कितना आया? 6। 6 is equal to Friday. अब हमारा आंसर क्या आएगा बेटा यहाँ पर? फ्राइडे। ठीक है, और इन दोनों को चेक करने में आपका बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगना है। कुल मिला के हम ये चीज तो सीख ही चुके हैं। ठीक है, क्लियर है? जल्दी बताइए। तो फेक Calendar में हमें क्या करना है? पहले जो क्वेश्चन में दिन दिया है उसको चेक करना है कि रियल डे दिया हुआ है कि नहीं। उसके बाद जितना प्लस माइनस हम वहां करेंगे उतना ही प्लस माइनस हम जो क्वेश्चन पूछा गया उसमें देख लेंगे। ठीक है, जैसे जल्दी से बताओ एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं। ट्वेंटी सेकेंड नवंबर 1989, को मान लीजिए सैटरडे है, क्या है? सैटरडे। तो आपको बताना है 29 अगस्त 2031, जल्दी से बताओ कौन सा दिन होगा। 29 अगस्त 2031। तो अब हमारा सबसे पहले काम क्या होगा, हमें सबसे पहले चेक करना है कि 22 नवंबर 1989 को वीक का कौन सा डे पड़ रहा था। चलो चेक करते हैं। तो पहले हम लिख लें 22 नवंबर का कोड 4, ईयर है 89, लीप ईयर है 4 टू जा एट, फोर टू जा एट, ट्वेंटी टू, सेंचुरी कोड है 0, 7 से डिवाइड कर दो, 7 से डिवाइड करते हैं, 22 1 बचा, 22 1 बचा, एक इससे कैरी ले लो तो 4 5 6, एक इससे कैरी ले लो तो 7 88 बचा ये, ठीक है। अब 7 जा 7 1 बचा, 7 टू जा 14, 4 कैरी बचा यहाँ पर, सॉरी 4 रिमाइंडर बचा। तो 4 रिमाइंडर का मतलब वेंसडे, कौन सा दिन है? वेंसडे। लेकिन हमें क्वेश्चन में दिया कौन सा दिन है बेटा? सैटरडे। तो क्या कर दें हम वेंसडे में कि सैटरडे आ जाए? सर प्लस थ्री कर दीजिए। अब 29 अगस्त 2031 में भी हमें जो रियल डे आएगा उसमें 3 दिन प्लस कर देना है बस। चलो निकालते हैं इसको भी। अच्छा आप कोशिश करें हम डायरेक्ट निकालने की। 28 चला जाता है, 1 बचेगा, 3 4 हो गया, इधर ध्यान दीजिएगा, 7 होते ही ये भी कैंसिल हो जाएगा। ईयर कितने हैं? 28 चला जाएगा, 31, तो 3 3 6 और 1 7, ये भी कैंसिल हो गया, छोड़ दो। लीप ईयर कितने हैं? लीप ईयर हो जाएंगे 7, ये भी कैंसिल। अब सेंचुरी कोड कितना हो जाएगा बेटा? 6, तो डायरेक्ट 6 बचा और प्लस कितना करना है? 3, तो 6 और 3 में से 7 चला गया, 2 बचा, 2 का मतलब मंडे। तो इस तरीके से आप लगाओगे तो कैलकुलेशन आसान हो जाएगी आपकी, पहले ही डिवाइड करते हुए चलना है हमें, ठीक है। तो फेक Calendar में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है अब, I think fake calendar आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। बढ़े आगे, चलो अब हम देखते हैं लीप ईयर।
लीप ईयर का कॉन्सेप्ट हमें देखना है। अब लीप ईयर के लिए दरअसल अगले पंद्रह मिनट बहुत ध्यान से सुनिएगा। आपको पता है लीप ईयर कितने दिन की होती है? 365 डेज की होती है, यानी फेब उसमें 29 की हो जाती है। फेब्रुअरी कितने की हो जाती है? 29 की हो जाती है, ठीक है। अच्छा, मैंने कल आपको बताया था कि ऑर्डिनरी ईयर में 365 डेज होते हैं, 5 आवर्स होते हैं, 46 मिनट होते हैं और 47 होल वन अपॉइंट टू सेकेंड होता है। ये होता है कि नहीं? 365 दिन, 5 घंटे 46 मिनट 47 सही एक बटा दो सेकेंड। ये अप्रॉक्स 6 आवर्स हैं। ये अप्रॉक्स 6 आवर्स हैं कि नहीं? 6 आवर्स। अच्छा, इसका हम 4 टाइम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो 24 आवर्स हो जाते हैं हमारे पास, यानी कि एक दिन, ठीक है। और यही एक दिन हमारा फेब में बढ़ जाता है, जो कहलाता है हमारा 29 का फेब हो जाता है और लीप ईयर कहलाने लगता है, ठीक है। अब एक चीज मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जैसे मैं आपसे कहूं कि एक सेंचुरी में कितने लीप ईयर होंगे, तो लीप ईयर के केस में हमें क्या करना होता है, 4 से डिवाइड करना होता है। क्या करना होता है? 4 से डिवाइड करना होता है। चलिए 4 से डिवाइड करते हैं। अगर हम 100 ईयर्स को 4 से डिवाइड करेंगे then we will get 25 quotient. तो सेंचुरी में एक 100 ईयर्स में कितने लीप ईयर होने चाहिए? 25 लीप ईयर्स होने चाहिए। बट ऐसा जरूरी नहीं है कि हर सेंचुरी में आपके 25 लीप ईयर्स हों। किसी में 25 लीप ईयर्स होते हैं और किसी में 24 लीप ईयर्स होते हैं। यही कॉन्सेप्ट हमें समझना है, कहाँ 25 लीप ईयर्स होंगे और कहाँ 24 लीप ईयर्स होंगे। जैसे मैं अगर आपसे कहूँ 1996 ये लीप ईयर है और ठीक इसके 4 साल बाद 2000, तो ये भी लीप ईयर है। अगर मैं आपसे कहूँ 1896 लीप ईयर है बट 1900 लीप ईयर नहीं है, ये लीप ईयर है, ये लीप ईयर है, 1896 लीप ईयर है बट 1900 लीप ईयर नहीं है। तो अब देखिए जरा, यहाँ 4 साल में लीप ईयर आ रही है और 1896 वाले में 4 साल में लीप ईयर नहीं आ रही है। नेक्स्ट लीप ईयर 1904 को आएगी, 1904 को आएगी। तो क्या यहाँ ये छः घंटे, पाँच घंटे छियालीस मिनट सैंतालीस सेकंड एक्स्ट्रा नहीं हो रहे होंगे? हो रहे होंगे। हर साल में 5 घंटे 46 मिनट 47 सेकंड एक्स्ट्रा होते हैं। तो कहाँ पर हम ये 24 आवर्स जोड़ेंगे और कहाँ पर नहीं जोड़ेंगे, हमें यही सीखना है, ठीक है। बड़े ध्यान से समझिएगा।
देखिए जरा ध्यान से, तो ये हमने इसको क्या माना, अप्रोक्स सिक्स आवर्स मान लिया। क्या मान लिया? अप्रोक्स सिक्स आवर्स मान लिए। क्या ये छह घंटे हैं? नहीं। कितना एक्स्ट्रा माना है हमने? हमने सर फोर्टीन मिनट एक्स्ट्रा माना है। कितना एक्स्ट्रा माना है हमने? फोर्टीन मिनट एक्स्ट्रा मान लिया है, अप्रोक्स फोर्टीन मिनट, चौदह मिनट एक्स्ट्रा मान लिया है। अगर इसको हटा दें तो छियालीस हुआ है, तो हाँ चौदह मिनट हमने अप्रोक्स एक्स्ट्रा माना है। अब ये फोर्टीन मिनट का एक दो सालों में तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, बट रुक जाओ बेटा, यही फोर्टीन, फोर्टीन मिनट एक्स्ट्रा अगर हम मानते हैं तो ये फोर्टीन मिनट कुछ सालों बाद, कुछ सालों बाद मतलब चार सौ सालों बाद ये तीन दिन एक्स्ट्रा दे देते हैं हमें, और यही तीन दिन, दिन मिलकर एक्स्ट्रा होते होते महीना बना देंगे एक, महीने एक्स्ट्रा होते होते ईयर बना देंगे एक, तो हमारा calendar जो है वो गड़बड़ा जाएगा। ठीक है, दिन आगे पीछे हो जाएँगे या मौसम हिसाब से नहीं आएगा। अभी हम लोग देखते हैं कि सर्दियां अगर अक्टूबर नवंबर में आनी होती हैं तो सर्दियां अक्टूबर नवंबर में आ जाती हैं, जुलाई अगस्त में बारिश आनी होती है तो बारिश आ जाती है, फेब मार्च में हमारा, मार्च में स्प्रिंग मौसम आता है, ऑटम का आता है, या कहा जाए गर्मियों का मौसम शुरू होना होता है तो अप्रैल से हमारा गर्मियों का मौसम स्टार्ट हो जाता है, और सब कुछ calendar के हिसाब से ही होता है। और ऐसे ही दिन अगर एक्स्ट्रा होते गए तब क्या होगा? मान लीजिए सर्दियां आ रही हैं जुलाई में, बारिश हो रही है फरवरी में, तो ऐसा ही कुछ होता रहेगा। ठीक है, तो calendar आगे पीछे हो जाएगा। तो अब ये चौदह मिनट एक्स्ट्रा हुए, इन्हीं फोर्टीन मिनट एक्स्ट्रा को अगर हम फोर हंड्रेड ईयर्स तक एक्स्ट्रा मानेंगे तो कितने दिन एक्स्ट्रा हो जाते हैं बेटा हमारे? थ्री डेज एक्स्ट्रा हो जाते हैं। क्लियर? कितने दिन एक्स्ट्रा हो जाते हैं? तीन दिन एक्स्ट्रा हो जाते हैं। तो अब ये चार सौ सालों बाद calendar में तीन दिन एक्स्ट्रा हो जाएँगे कि नहीं हो जाएँगे? तो या तो फिर थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव डेज होते हैं ना, सिक्सटी सेवन, सिक्सटी एट, सिक्सटी नाइन, तीन सौ उनहत्तर दिन हो जाएँगे, या तो तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, ठीक है, तो तीन सौ अड़सठ दिन हो जाएँगे, तो तीन सौ अड़सठ, तीन सौ छियासठ, तीन दिन हो जाएँगे, तीन सौ अड़सठ और तीन सौ उनहत्तर, three hundred sixty eight and three hundred sixty nine, और ये calendar हमारा गड़बड़ा देगा पूरा। ठीक है, तो अब क्या करना है देखो, calendar जब हमारा बना मान लीजिए जीरो वन से लेकर हंड्रेड तक, हंड्रेड ईयर्स तक, मतलब फर्स्ट सेंचुरी में, ठीक है। 25 लीप ईयर्स होने चाहिए, बट यहाँ हमने एक कम कर लिया। कितने लीप ईयर माने हमने? 24 माइनस वन हो गया यहाँ पर। होने कितने चाहिए थे? 25, लेकिन हमने कितना माना? 24, क्योंकि हमें इन तीन दिन को बैलेंस करना है कहीं ना कहीं। अच्छा, यहाँ भी वही कहानी रही होगी, 96 लीप ईयर है, बट इसके फोर ईयर बाद 100 लीप ईयर नहीं है। चलो अब 100 से 200 तक, फिर 25 लीप ईयर्स होने चाहिए थे, लेकिन हम कितना मानते हैं? 24, एक दिन और माइनस कर लेते हैं हम, ठीक है। जैसे ही नेक्स्ट सेंचुरी आएगी 200 से 300, फिर हम 24 मानेंगे और एक दिन और माइनस कर दिया हमने, यानी कि अब तीन दिन जो हमारे यहाँ एक्स्ट्रा आ रहे थे और तीन दिन हमने वहां माइनस कर लिए, Calendar हमारा बैलेंस हो गया कि नहीं? और सेंचुरी के लास्ट में हम कर रहे हैं तो पता भी नहीं चलता है, ठीक है। तो अब इस तरीके से क्या हुआ, हमारे लीप ईयर भी ठीक आ गए और Calendar भी हमारा क्या हो गया, बैलेंस हो गया। लास्ट सेंचुरी जो आई 300 से 400, अब Calendar तो हमारा बैलेंस हो चुका है, तो यहां हम पूरे 25 लीप ईयर्स मानते हैं, ठीक है। तो अब देखो, आपसे पूछा जाए कि 400 ईयर्स में कितने लीप ईयर्स होंगे, तो 24, 24, 24, 100 होने चाहिए, लेकिन तीन माइनस हो गए 97। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है डायरेक्ट, समझ में आया। तो अब यहां से एक कॉन्सेप्ट और निकल के आएगा, जिस सेंचुरी ईयर में 400 से डिवाइड नहीं होगा वो सेंचुरी ईयर लीप ईयर नहीं होगी। जैसे हम कहें 100, क्या 400 से डिवाइड हो रहा है? आप कहेंगे नहीं सर, तो ये लीप ईयर वाली सेंचुरी नहीं है। जैसे कहें 200, क्या ये 400 से डिवाइड हो रही है? आप कहेंगे नहीं, तो ये भी सेंचुरी कैसी है? ऑर्डिनरी ईयर वाली सेंचुरी है। 300 की बात करें तो ये भी 400 से डिवाइड नहीं हो रहा है, यानी ये भी क्या है? ऑर्डिनरी ईयर वाली सेंचुरी है। 400, 400 से डिवाइड हो रहा है, जी हाँ, तो ये जो 400 ईयर होगा ये लीप ईयर वाली सेंचुरी है, ठीक है। ऐसे ही मैं आपसे पूछूं 1500 लीप ईयर सेंचुरी है या ऑर्डिनरी सेंचुरी है, तो आप कहेंगे सर ऑर्डिनरी सेंचुरी है, 14 से डिवाइड, 4 से डिवाइड नहीं हो रहा है। 2000, 2000 अगर आप देखेंगे, पर्टिकुलर 2000 ईयर देखेंगे, सेंचुरी ईयर भी है और ईयर भी है वो, तो पर्टिकुलर 2000 ईयर को देखेंगे तो उस साल फरवरी हमारी कितने की रही होगी, 29 की रही होगी, क्योंकि 4 से डिवाइड हो रहा है। तो 2000 सेंचुरी जो है बेटा वो लीप ईयर वाली सेंचुरी है। अच्छा, अगर ऐसे ही मैं कहूँ 1900, तो 1900 कौन सी सेंचुरी है? तो 1900 हमारी जो है वो ऑर्डिनरी ईयर वाली सेंचुरी है। I think इतना समझ में आ गया होगा, ठीक है।
यहां तक समझ में आ गया सभी को? जल्दी से बताओ। तो लीप ईयर का कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है, कोई समस्या तो नहीं है। अच्छा, इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे ऑड डेज, ऑड हमें फाइंड करना होगा, फिर उसके बाद रिपीटिशन ऑफ Calendar पढ़ेंगे। आज जितना हम लोगों ने पढ़ लिया उतना समझ में आया। फेक Calendar, फेक Calendar के बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा था? फेक Calendar के बाद हम लोगों ने पढ़ा लीप ईयर का कॉन्सेप्ट। ऑड डेज जब हम फाइंड कर रहे होंगे तो ये हमारे काम आने वाला है बहुत ज्यादा, ठीक है, लीप ईयर का कॉन्सेप्ट। अब एक क्वेश्चन दे रहा हूं मैं आपसे, जरा बताइएगा कि 400 वर्षों में, 400 इयर्स में 29 डेट कितनी बार आती है? अच्छा, लीप ईयर कब होता है? जब फेब 29 की होती है तभी लीप ईयर होता है। तो अब क्वेश्चन ऐसा है कि 400 इयर्स में 29 डेट कितनी बार आती है? कोई आंसर बताएगा? जल्दी से बताओ। 400 इयर्स में 29 डेट। अब सुनो जरा ध्यान से, जिन जिन लोगों का आंसर 97 है या जिनके दिमाग में आ रहा है कि 97 होने वाला है, आंसर 97 नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि मैंने 29 डेट पूछी है, ना कि 29 फेब पूछी है, फेब्रुअरी पूछी है। मैंने क्या कहा है? 29 तारीख, 29 तारीख कितनी बार आएगी, ठीक है। तो 29 तारीख बेटा एक साल में 11 बार आती है। अगर फेब को हम छोड़ दें, फेब्रुअरी को अगर हम छोड़ दें तो 11 टाइम्स आती है। तो वन ईयर में 11 टाइम्स, 400 इयर्स में 4400 टाइम्स, ठीक है, प्लस कुछ फरवरी भी ऐसी होंगी जो कितने बार की होंगी, 29 बार की होंगी, 29 की होंगी। तो 97 वो भी है बेटा, ऐड कर दो 4497 इसका सही आंसर होगा। क्या होगा? 4497। ठीक है, समझ में आया?
अच्छा, अब आपसे लीप ईयर अगर निकलना, निकालने को पूछा जाए कि 2023 तक कितने लीप ईयर हुए हैं, जब से Calendar बना है तब से अभी तक कितने लीप ईयर्स हुए हैं, तो क्या निकाल सकते हैं हम लोग? जी हाँ, बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही, दैट्स इट फॉर टुडे। मिलते हैं कल, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय श्री कृष्णा। मस्त रहें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो अपने सभी यार दोस्तों, भाई बंधुओं, मित्र मित्रानियों तक शेयर जरूर कर दिया करिए। मिलेंगे कल, बाय बाय।